स्वर शास्त्र। स्वर शास्त्र एक ऐसी विद्या है जो आयुर्वेद से भी जुड़ी हुई है और ज्योतिष से भी जुड़ी हुई है। ये एक ऐसी विद्या है जिसे भगवान ने जन्म से ही हमारे शरीर के अंदर ऐसा अद्भुत कौशल डाला है जिससे हम अपने पूरे शरीर को अच्छे तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं। पुरातन समय में तो भविष्य कथन के लिए भी स्वर ज्ञान का उपयोग किया जाता था, संतान प्राप्ति के लिए भी स्वर ज्ञान का प्रयोग किया जाता था और अगर कोई व्यक्ति अस्वस्थ होता था तो भी स्वर ज्ञान से ही उसे ठीक करने के लिए कई विधियां उपलब्ध हुआ करती थी। इसलिए हम यह कह सकते हैं कि ज्योतिष कहीं भी आयुर्वेद से अलग नहीं है। तो आज हम बात करने वाले हैं स्वर ज्ञान की। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं स्वर ज्ञान के लिए कि स्वर ज्ञान क्या होता है। स्वर ज्ञान का सीधा संबंध हमारी सांसों से है। मनुष्य के शरीर में उपस्थित हर एक अंग का अपना अपना महत्व है। आंखों के बिना हम देख नहीं सकते, कानों के बिना हम सुन नहीं सकते। हर एक शारीरिक अंग की अपनी एक इम्पोर्टेंस है, परंतु हम यह सोच भी नहीं सकते कि जिस नाक से हम सांस लेते हैं वह हमारे पूरे शरीर को नियंत्रित कर सकता है, हमारे भूत, वर्तमान और भविष्य को सुनिश्चित कर सकता है। हम स्वर ज्ञान से अपने भविष्य को भी जान सकते हैं। यह पूरी तरह से एक साइंटिफिक मेथड है। स्वर विज्ञान में कुछ ऐसी विधियां हैं जिसकी हेल्प से आप अपने जीवन की सारी मुश्किलों को हल कर सकते हैं। और सबसे सरल बात के स्वर ज्ञान को प्रयोग करने के लिए बहुत बड़े-बड़े प्रयोजन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, कोई बड़े-बड़े उपाय करने की ज़रूरत नहीं है, परंतु ज़रूरत है तो सिर्फ एक, वो ये है कि आपको इसकी डेली प्रैक्टिस करनी होगी। देखिए, कोई भी ज्ञान है वो प्रैक्टिस के बिना नहीं आ सकता। अगर हम ध्यान करते हैं तो भी प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है, अगर हम किसी भी विधा को सीखते हैं तो उसके लिए प्रैक्टिस की ज़रूरत पड़ती है। उसी प्रकार से स्वर ज्ञान को सीखने के लिए भी बहुत प्रैक्टिस की ज़रूरत पड़ती है। चलिए आगे चलते हैं और जानते हैं स्वर ज्ञान की कुछ और बातें। स्वर ज्ञान जो है वो तीन प्रकार का होता है, यानी कि स्वर जो है वो तीन प्रकार के माने गए हैं। पहला है सूर्य स्वर, दूसरा है चंद्र स्वर और तीसरा है सुषुम्ना स्वर। हमारे शरीर में बहत्तर हज़ार नाड़ियों का संग्रह होता है, जिनमें से छत्तीस हज़ार नाड़ियाँ हमारे शरीर के बाईं तरफ और छत्तीस हज़ार नाड़ियाँ हमारे शरीर के दाईं तरफ होती हैं। ये जो नाड़ियाँ हैं ये हमें दिखाई नहीं देती, यानी कि इनका कोई फिजिकल अपीयरेंस नहीं होता। अगर कोई डॉक्टर ऑपरेशन करता है तो उसे ये नाड़ियाँ दिखाई नहीं देंगी। ये हमारे शरीर की ऊर्जा का स्रोत मानी जाती हैं, यानी कि हमारे शरीर में एनर्जी का जो प्रवाह है वो इन नाड़ियों के ज़रिए होता है। जो छत्तीस हज़ार नाड़ियाँ हमारे दाईं तरफ हैं वह pingla नाड़ियाँ कहलाती हैं, उन्हें pingla nadi संचालित करती है, ये भी हम कह सकते हैं। और जो छत्तीस हज़ार नाड़ियाँ हमारे बाईं तरफ हैं उन्हें हमारी ida nadi संचालित करती है। और तीसरी है sushumna nadi, जो हमारे शरीर के बिल्कुल बीच में होती है। इसके बीच एनर्जी का प्रवाह नहीं होता, ये बिल्कुल खाली होती है। इसमें एनर्जी का प्रभाव तब होना शुरू होता है जब हमारी दोनों नाड़ियाँ यानी कि ईड़ा और pingla दोनों संतुलित हों, बिल्कुल बैलेंस हों, तभी सुषुम्ना जो है उसमें प्रभाव आना शुरू होता है।
देखिए, स्वर ज्ञान जो है वो एक ऐसा ज्ञान है जिससे हम अपनी पूरी लाइफ को चेंज कर सकते हैं। अगर अच्छे तरीके से हमें इसका यूज़ करना आ जाता है, इसे हमें समझना आ जाता है, तो इस ज्ञान से हम अपनी मानसिक क्रियाओं को, शारीरिक क्रियाओं को और संसार के सभी व्यक्तियों से लेकर जो भी हमारे स्पिरिचुअल कनेक्शंस हैं, यानी कि भगवान से जो भी हमारे संपर्क हैं या दूसरी ऊर्जाओं से जो हमारे संपर्क हैं, ये उन सभी को प्रभावित कर सकता है। इसमें इतनी ज़्यादा शक्ति है। स्वर ज्ञान को सीख कर कोई भी व्यक्ति अपनी कोई भी इच्छा को पूर्ण कर सकता है। इसकी मदद से व्यक्ति अपने संपर्क में आने वाले प्रत्येक व्यक्ति और परिस्थितियों को अपने वश में कर सकता है। यह एक पूरी तरह से साइंटिफिक विधि है। इसमें हम यह नहीं कह सकते हैं कि कोई भी बड़े-बड़े मंत्र जाप या कोई भी तंत्र प्रयोग करने की हमें ज़रूरत पड़ती है, परंतु मैंने जैसे आपको पहले कहा, इसको सीखने की विधि प्रॉपर होनी चाहिए और इसको आप डेली प्रैक्टिस करेंगे तभी यह ज्ञान आपको आ सकता है। चलिए अब आगे जानते हैं और स्वर ज्ञान के बारे में ये सीखते हैं कि किस प्रकार से काम करता है। जब हम बाईं तरफ से सांस को छोड़ते हैं तो हमारे शरीर की ida nadi में वायु का प्रवाह होता है। ida nadi, जिसे चंद्र नाड़ी भी बोला जाता है और इसे पार्वती का रूप भी माना जाता है। और अगर हम दाईं तरफ से श्वास लेते हैं तो pingla nadi से वायु का प्रवाह होता है और pingla nadi को सूर्य नाड़ी भी बोला जाता है और इसे शिव का रूप माना जाता है। स्वर ज्ञान का सीधा संबंध हमारे तिथि और वार से भी होता है। जिस प्रकार सप्ताह में कुछ दिन मंगलवार, शनिवार और रविवार, इन दिनों को सूर्य स्वर चलना श्रेष्ठ माना जाता है, जबकि बाकी के चार दिनों में चंद्र स्वर का चलना श्रेष्ठ माना जाता है। इसी प्रकार से अगर किसी के शरीर में बहुत ज़्यादा गर्मी बढ़ी हुई है, यानी कि पित्त बढ़ी हुई है, तो ऐसे में अगर उसका सूर्य स्वर चल रहा होगा तो उसके बढ़ने के चांसेस और भी हो जाएंगे। आपने कभी-कभी देखा होगा कि कभी आप किसी वैद्य के पास जाते हैं, किसी पुराने वैद्य के पास जो नाड़ी देखकर ये बता बता देते थे कि आपको कौन सा रोग हो सकता है, तो उसकी यही विधि मानी जाती थी। उस समय पर यह देखा जाता था कि आपका स्वर कौन सा चल रहा है, क्योंकि अगर आपका स्वर सूर्य चल रहा है तो आपको पित्त संबंधी रोग होंगे और अगर उस समय आपका स्वर चंद्र चल रहा है तो आपको कफ संबंधी रोग हो सकते हैं। इस प्रकार से एक वैद्य जो था वो जान लेता था कि सामने व्यक्ति को कौन सी बीमारी हो सकती है। पित्त से संबंधित जो भी बीमारियां हैं उनको वो पूछता था और इससे क्लियर हो जाता था कि यही बीमारी चल रही है। और अगर आपकी चंद्र नाड़ी चल रही होती थी तो आपको कफ से संबंधित बीमारियां होने के चांस बढ़ जाते थे। इसी प्रकार से जजमेंट लगाई जाती थी कि सामने वाले रोगी को कौन सा रोग हो सकता है। तो ये एक सामान्य विधि थी। पुराने वैद्य इस विधि को आज भी यूज़ करते हैं, परंतु आजकल जो नए डॉक्टर्स हैं वो इस विधि का आजकल कम प्रयोग करते हैं, परंतु पुराने आयुर्वेद में इसका बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट रोल हुआ करता था।
आप भी अपने शरीर में इस विधि को ध्यान रखकर देख सकते हैं कि आपके शरीर में कौन सी चीज़ बढ़ी हुई है, यानी कि पित्त बढ़ी हुई है, कफ बढ़ी हुई है या वात बढ़ी हुई है, तो आपको भी इस चीज़ का अंदाज़ा लग सकता है। इसी प्रकार से अगर किसी के शरीर में भी गर्मी बढ़ी हुई हो, यानी कि पित्त बढ़ी हुई हो, तो उसे अगर ऐसे में उसका स्वर जो चल रहा है वो सूर्य स्वर चल रहा है तो उसके चांसेस और भी बढ़ जाएंगे, पित्त के बढ़ने के चांसेस और बढ़ जाते हैं और उससे रिलेटेड बीमारी जो है वो और भी क्रॉनिक हो जाती है। और अगर किसी के शरीर में कफ बढ़ी हुई हो और उसका चंद्र स्वर चल रहा हो तो कफ के बढ़ने के चांसेस और भी ज़्यादा हो जाते हैं। जिन व्यक्तियों का ज़्यादा सूर्य स्वर चलता है उन्हें मेहनत के काम ज़्यादा करने चाहिए और उन्हें भोजन भी चंद्र स्वर चलने वाले व्यक्ति से ज़्यादा करना चाहिए। परंतु जिन व्यक्तियों का चंद्र स्वर चलता है उन्हें पानी ज़्यादा पीना चाहिए और उन्हें मेहनत के काम थोड़े कम करने चाहिए। ये एक जनरल तरीका है स्वर को पहचानने का। अगर आपको कोई भी बीमारी हो गई हो, अगर आपको स्वर बदलना आता है तो आप अपनी बीमारी को बहुत जल्दी ठीक कर सकते हैं। जिस प्रकार मैंने पहले बताया कि अगर आपकी कफ बढ़ी हुई है तो अगर आप सूर्य नाड़ी को चलाना जानते हैं तो आपकी कफ बहुत जल्दी ठीक हो सकती है। और भी बहुत सारी ऐसी विधियां हैं, ऐसे तरीके हैं जिससे स्वरों को बदला जा सकता है, उन्हें बदलना सीखा भी जा सकता है और उनसे आप अपनी कोई भी मनोकामना पूर्ण कर सकते हैं, चाहे वह बीमारी को ठीक करना हो या कुछ और। यहाँ पर मैं आपको एक एग्जाम्पल से यहाँ समझाने की कोशिश करती हूँ। यदि आप किसी के पास नौकरी के लिए जा रहे हैं या मुकदमा चल रहा है उसके लिए जा रहे हैं या किसी और काम के लिए जा रहे हैं, तो चलते समय पहले आप उसी पैर को उठाएंगे जिस तरफ का आपका स्वर चल रहा हो। फिर उस व्यक्ति के पास पहुंचकर भी आप उसी चलते हुए स्वर की तरफ ही अपने पैर को रखेंगे तो उसका प्रभाव जो है वो बहुत ही अच्छा पड़ेगा, आपका काम ज़रूर हो जाएगा। और दूसरी एग्जाम्पल ये है कि अगर आपके शरीर में गर्मी बहुत बढ़ी हुई है, आप धूप से जाकर कहीं बाहर से आए हैं, आपका शरीर बहुत गर्म है, आपको बहुत थकावट और पसीना आया हुआ है, तो ऐसे में अगर आप अपनी ida nadi यानी कि ईड़ा स्वर को अगर चलाते हैं, ida nadi को अगर आप एक्टिवेट कर लेते हैं और आपका चंद्र स्वर चलना शुरू हो जाता है तो आपकी जो थकावट है वो बहुत जल्दी दूर हो जाएगी, आपका शरीर ठंडा हो जाएगा, आपको गर्मी नहीं लगेगी और आप बहुत जल्दी नॉर्मल हो जाएंगे। इस प्रकार की कई विधियां हैं जिससे आप स्वरों को यूज़ करके छोटे-छोटे अपनी दिनचर्या में भी इनको प्रयोग कर सकते हैं। इसी प्रकार से अगर कोई भी व्यक्ति अपने भाग्य में उन्नति चाहता है तो ऐसा व्यक्ति अगर सूर्योदय से आधा घंटा पहले उठे और जो भी पहला स्वर आपका चल रहा हो उसकी तरफ आप मुख करके बैठ जाएं और इसके बाद जब आप बेड से नीचे अपने पैर रखते हैं तो ये देखें कि सबसे पहले आपका पहला स्वर कौन सा चल रहा है, आप वही पैर पहले बेड से नीचे उतारें और ज़मीन पर रखें। अगर आप ऐसा रोज़ाना करते हैं तो ऐसा करने से आपका भाग्य जो है वो जल्दी उदय होना शुरू हो जाएगा और आपके जीवन में बहुत ही सुख होगा। तो इस प्रकार से बहुत सारी विधियां, बहुत सारे ऐसे तरीके हैं जिससे आप डेली अपने दिनचर्या में यूज़ कर सकते हैं और इससे अपने जीवन को सुधार सकते हैं। अपने जीवन में कुछ नियमों को, कुछ चीज़ों को फॉलो करके आप अपने जीवन में काफ़ी सारे चेंजेस ला सकते हैं। आने वाली वीडियो में हम सीखेंगे कि किस प्रकार से स्वर को देखा जा सकता है कि आपका कौन सा स्वर चल रहा है और किस विधि से उसे बदला जा सकता है। आने वाली वीडियोस में स्वरों के लिए मैं कुछ विधियाँ और कुछ तरीके आपको बताने की कोशिश करूँगी जिससे आप अपने स्वर को बदल सकते हैं और उसे प्रैक्टिस कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे तरीके और ऐसी विधियाँ हैं जिसके द्वारा स्वर को बदला जा सकता है और इससे आप अपनी कोई भी बीमारी को, कोई भी ऐसी मनोकामना को पूर्ण कर सकते हैं जिसकी आप कामना करते हो। चलिए आप मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है, आपको ये टॉपिक कैसा लगा है, आप मुझे ज़रूर कमेंट करके लिखें ताकि इस टॉपिक को हम और भी एक्सप्लेन कर सकें। ये टॉपिक जो है ये काफ़ी बीमारियों से जुड़ा हुआ है और आपकी काफ़ी बीमारियों को बहुत ही सरल विधि से ठीक कर सकता है, इसीलिए मैंने इस टॉपिक को चूज़ किया है। अगर आप लोगों को ये अच्छा लगा है तो कृपया मुझे कमेंट ज़रूर करें, मुझे बताएं कि आप इसे और अच्छे तरीके से सुनना चाहते हैं, इसे देखना चाहते हैं। तो ऐसे ही और वीडियोस मैं आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगी। आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर ज़रूर करें और साथ में नीचे नोटिफिकेशन बेल को भी दबाना ना भूलें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक समय पर पहुंच सके। धन्यवाद।